बहुत बहुत स्वागत है हमारा चैनल Stock Market Adda में। दोस्तों बात करने वाले हैं HCL Infosystem limited के बारे में। दोस्तों ये एक पेनी शेयर है, आप देख सकते हो 16 रुपया 80 पैसे में मिल रहा है। इसका नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा, फंडामेंटल कैसा है, पूरा डिटेल्स में हम लोग छानबीन करेंगे। आपको रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखिए। 1 मंथ की चार्ट पैटर्न में भाई 20 रुपीज़ से नीचे गिरा है, करीबन 17-18% की गिरावट। 6 महीने की चार्ट पैटर्न में आप देखोगे 23% की रिटर्न दिया है। कंपनी यहाँ पर 30 रुपीज़ तक गया था, उसके बाद गिरावट देखने के लिए मिल रहा है। 5 ईयर की चार्ट पैटर्न में 69% शेयर गिर चुका है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आप देखोगे भाई 71% शेयर गिर चुका है, क्योंकि कंपनी लिस्टिंग हुआ था 1999 में 59 रुपीज़ करके, और दोस्तों ये 300 के करीब गया था, लेकिन अभी देखिए गिरावट में मिल रहा है। क्या इसको पकड़ लेना चाहिए, क्या इसको बाय करना चाहिए, चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो आपको रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों ये जो शेयर है वॉल्यूम अच्छा है, 31 हाई है, 8 रुपया लो है। और दोस्तों यहाँ पर आप देखने के लिए मिल रहा है जो कंपनी है रिजल्ट डिक्लेरेशन किया था 8 फरवरी को, जो कि रिजल्ट इतना ठीक नहीं था। प्रमोटर होल्डिंग दोस्तों एक भी शेयर गिर भी नहीं है, जो कि एक अच्छा बात है, हम लोग को नजर आ रहा है प्रमोटर होल्डिंग गिर भी नहीं है। पूरा डिटेल्स में अगर हम लोग इस शेयर को देखेंगे, शेयर BSE NSE दोनों में लिस्टिंग है, और ये शेयर का जो मार्केट कैप है 553 करोड़ का। करंट प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक है। स्टॉक भी माइनस है, बुक वैल्यू माइनस है, ROC ROE दोनों माइनस है, डिविडेंड तो नहीं देता है। और दोस्तों फेस वैल्यू 2 का है। कर्जा देखोगे 444 करोड़ का कर्जा है, लेकिन उतना रिजर्व नहीं रखा है, फ्री कैश भी नहीं है, नेटवर्थ भी नहीं है, लेकिन 600 करोड़ का एसेट रखा है, फिर भी कंपनी 20% की प्रॉफिट में चल रहा है। अर्निंग पर शेयर 14 रुपये है। यानी यहाँ पर हम लोग को कुछ पैरामीटर पॉजिटिव, कुछ पैरामीटर बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव नज़र आ रहा है। तो रिस्क यहाँ पर नज़र आ गया। IT hardware में काम करता है और ये 3 नंबर पर आता है। कारोबार देखोगे भाई, देखिए कितना खर्च हो रहा है और कितना सेल हो रहा है। कारोबार नहीं हो रहा है, माइनस देखिए क्वार्टर वाइज रिजल्ट में। ईयर वाइज भी कारोबार खर्च हुआ 280 का, सेल हुआ सिर्फ 99 का, आप देख सकते हो। फिर भी कंपनी को यहाँ पर थोड़ा सा मुनाफा हुआ है, जो कि आगे बड़ा बड़ा लॉस हो रहा था, माइनस में प्रॉफिट आ रहा था, अभी थोड़ा सा पॉजिटिव प्रॉफिट आया है इस बार। और compounding growth CAGR positive, return on equity 0 है। एसेट चेक करेंगे भाई, एसेट में डाउन है, नेट कैश फ्लो भी डाउन। होल्डिंग देखेंगे, प्रमोटर 62% रखे हैं, FI वाले 0.02 रखे हैं, आगे तो कुछ भी नहीं था, अभी थोड़ा बढ़ाए हैं। DI वाले 0.16 रखे हैं, गवर्नमेंट के पास कुछ भी नहीं है, पब्लिक 36। तो सारा पैरामीटर छानबीन करने के बाद ये शेयर में अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करोगे 50 रुपये का टारगेट दे रहा हूँ, बड़ा टारगेट नहीं है। HCL Infosystem limited, ठीक है। तो होप करता हूँ इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। पसंद आएगी दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं कोई नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।